Hello and welcome everyone, my name is Sandeep. और जैसे कि हम हर रोज़ एनालिसिस करते हैं इंडाइसेस की, निफ्टी बैंक निफ्टी की, उसके बाद कुछ स्टॉक्स जो है मैं लेके आता हूँ आपके लिए जो परफॉर्म कर सकते हैं अगले दिन, आने वाले दिन जो भी होगा। जैसे आज हम जो स्टॉक्स रखेंगे वो मंडे के लिए परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो <clears throat> शुरू करने से पहले मैं आपको सबको कहना चाहूँगा, अगर ये सीरीज़ आपको पसंद आ रही है लाइव वीडियोस वाली या फिर डेली जो एनालिसिस वाली, तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो उससे मुझे मोटिवेशन मिलेगा, मैं और भी ज़्यादा आपके लिए मेहनत कर पाऊँगा। और उससे पहले एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, फर्स्ट ऑफ द मार्च से हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है, थर्ड बैच स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो पूरा मेंटोरशिप प्रोग्राम जो है हमने बनाया हुआ है। उस मेंटोरशिप प्रोग्राम के अंदर होता क्या है, उस मेंटोरशिप प्रोग्राम के अंदर हम जो रखते हैं वो रखते हैं basics of the stock market, ठीक है। जिसको भी बिल्कुल बेसिक्स से शुरू करना है वो बेसिक्स से शुरू कर सकता है, जिसमें हम timing, valuation, capitalisation, face value, premium, IPO वगैरह, एफपीओ, एफपीएस सब क्या होते हैं, exchanges, investor, circuit orders, settlement period, contract note, offer price, dividend reports, values कैसे अलग-अलग हम कैलकुलेट करते हैं, वो सब बेसिक्स के अंदर आता है। फिर टेक्निकल एनालिसिस जो Intraday ट्रेडिंग वगैरह करना चाहते हैं, इवन एक साल तक भी आप एक साल तक के टाइम पीरियड के लिए भी अगर आपको ट्रेडिंग करनी है या इन्वेस्टिंग करनी है तो टेक्निकल एनालिसिस डेफिनेटली आपको हेल्प करती है बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। और ट्रेंड्स कैसे चूज करते हैं, कैसे हम ट्रेंड्स की एनालिसिस करके कैसे हम ट्रेंड ट्रेडिंग कर सकते हैं, वो सब टेक्निकल एनालिसिस के अंदर। चार्ट कैसे एनालाइज करते हैं, candle stick signals, candle stick patterns कैसे सीखते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस से हम कैसे ट्रेडिंग कर सकते हैं, वॉल्यूम बार का यूज कैसे करना है, इंडिकेटर्स का भी यूज़ कैसे करके हम ट्रेडिंग कर सकते हैं, और चार्ट पैटर्न जो अलग-अलग चार्ट पैटर्न्स होते हैं उनका यूज़ करके हम कैसे ट्रेडिंग कर सकते हैं, वो सब आता है टेक्निकल एनालिसिस के अंदर। द नेक्स्ट वन इज जो Advance लेवल आ जाता है, जो इंटरमीडिएट लेवल पे हैं वो Advance लेवल के लिए भी आ सकते हैं, ठीक है। और उसके अंदर हम सिखाते हैं प्राइस एक्शन ट्रेडिंग कैसे करते हैं, ठीक है। अब तक हमने देखा चार्ट, कैंडलस्टिक पैटर्न्स ट्रेडिंग कैसे करते हैं, सपोर्ट रेजिस्टेंस ट्रेडिंग होती है, ट्रेंड ट्रेडिंग होती है, चार्ट पैटर्न्स ट्रेडिंग होती है। फिर आ जाती है प्राइस एक्शन ट्रेडिंग कैसे करते हैं, रिस्क कैसे मैनेज करते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट। साइकोलॉजी क्या-क्या रहती है ट्रेडिंग के टाइम पे, इन्वेस्टिंग के टाइम पे, swing trading, intraday trading, positional trading के टाइम पे साइकोलॉजी क्या-क्या रहती है, कैसे हमें एक्ट करना चाहिए। सेटअप्स सबसे इम्पोर्टेंट जो हर कोई चाहता है और जो कि बहुत महंगे में मिलते हैं, वेरी कॉस्टली।
वेरी कॉस्टली, बहुत कॉस्टली सेटअप्स जो हैं हमें प्रोवाइड होते हैं। इवन मैंने जो सेटअप लिया था, मेरा सेटअप इवन बहुत महँगा लिया था मैंने, ठीक है। बट जब मैंने उसको अच्छे से यूज़ किया, अच्छे से मैंने सीखा, तो मैंने सीखा कि ये सेटअप काम कर रहा है और अच्छा भी कर रहा है, ठीक है। प्लस उसके लिए जो मैंने पे किया था उसकी मुझे ज़रूरत नहीं थी, अगर मैं खुद से प्रैक्टिस करता, ठीक है, मुझे टाइम लग जाता। बट एक्चुअली सेटअप लेने का टाइम फ़ायदा क्या होता है कि तुम जल्दी सीख जाते हो। तो डेफिनेटली मैं ये नहीं कहूँगा कि मैंने पैसे ख़राब कर दिए, डेफिनेटली मैंने अच्छा किया, बट मेरा मानना था कि बहुत कॉस्टली पड़ गया। जैसे कि जहाँ से मैंने स्टार्टिंग की थी, मनी की प्रॉब्लम हो जाती है, मिडिल क्लास लोग जो हम लोग हैं, और फिर कॉलेज स्टूडेंट्स होते हैं उनको तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। बीस बीस बाईस बाईस पच्चीस हज़ार के कोर्सेज होते हैं, वो सब लेना बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। तो उन सबको देखते हुए भी मैंने फ़ीस रखी है सिर्फ नाइन नाइन्टी नाइन, जिसमें आपको basics plus technicals plus advance level तक का आपको सिखाया जाएगा, ठीक है। अगर आप सिर्फ एडवांस सीखना चाहते हो फोर नाइन्टी नाइन ओनली, मानता हूँ बहुत कम पैसे हैं, बट मेरा एम है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग सीख पाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा लोग earning कर पाएँ, ताकि वो अपना अच्छा फ्यूचर बना सकें, ठीक है। तो इसलिए सिर्फ इतने पैसों में, मतलब बहुत कम मनी के अंदर मैं ये प्रोवाइड कर रहा हूँ, I know, ठीक है। और अगर आप दोनों एक साथ लेते हो तो डेफिनेटली आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ रहता है, ठीक है। बट एक रूल ज़रूर है, हमारी क्लासेज अटेंड करने से पहले जितनी भी क्लासेज होंगी आपको दो बार ज़रूर अटेंड करनी है, दो बार ज़रूर अटेंड करो, क्योंकि एक बार में चीज़ें क्लियर नहीं होती, ठीक है। इवन जैसे कॉलेज में जाते हैं, कुछ नया पढ़ते हैं, एग्जाम आने वाला होता है तो हम बार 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 पढ़ते हैं ना, है ना, जब तक वो अच्छे से याद ना हो जाए। तो इसलिए क्लासेज भी बार बार लो। और लाइफ टाइम आपके लिए सपोर्ट जो है यहाँ पे प्रोवाइड की जाती है, लाइफ टाइम आपको सपोर्ट जो है मिलेगी, जैसी भी सपोर्ट आपको चाहिए होगी वो हम जो है वो सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। प्लस लाइफ टाइम आपके लिए कोर्स उसके बाद एक वन टाइम पेमेंट के बाद फ्री रहता है, ठीक है। तो ये सब इस कोर्स के अंदर हमने रखा हुआ है, तो आप ये ज्वाइन कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ द मार्च से क्लासेज जो है स्टार्ट हो रही हैं, डेफिनेटली आप ज्वाइन कर सकते हो। मिनिमल फीस मैंने रखी हुई है, इससे कम भी क्या ही फीस होगी इतना बड़ा कोर्स के लिए, है ना। तो ये सब चीज़ें थी कोर्स के लिए हमारे। तो the next thing is analysis of the market. अगर हम निफ्टी के अंदर देखेंगे तो आज एक रिकवरी हमें देखने को मिली, ठीक है, but I am little concern now. ये रिकवरी अभी भी ये नहीं मानेंगे कि मार्केट बुलिश है, अभी भी मैं बियरिश ही मान रहा हूँ मार्केट। जब तक क्लोजिंग हमें सत्रह हज़ार दो सौ के ऊपर ना मिले, क्लोजिंग हमें ध्यान से सुनना, क्लोजिंग हमें सत्रह हज़ार दो सौ के ऊपर ना मिले तब तक मार्केट बुलिश मत मानना, बिल्कुल भी मत मानना, ठीक है, आज मार्केट रिकवर की बहुत अच्छी बात है, बट जब तक यहाँ तक की क्लोजिंग ना आ जाए, यानी यहाँ से लगभग 700 पॉइंट और ऊपर, 700 नहीं साढ़े पाँच सौ पॉइंट मान के चलो, लगभग साढ़े पाँच सौ छः सौ पॉइंट और ऊपर बंद ना हो मार्केट, तब तक बुलिश मार्केट मैं नहीं मानता हूँ, ठीक है। बट मैं मानता हूँ कि एक इतनी रिकवरी आ सकती है। कहाँ तक की रिकवरी? सत्रह हज़ार तक की रिकवरी, यानी पाँच सौ पॉइंट की रिकवरी नेक्स्ट वीक में आ सकती है, ठीक है। अगर इतनी रिकवरी के बाद, इतनी रिकवरी के बाद मान लो यहाँ तक मैं मानता हूँ रिकवरी आ जाए, ठीक है, इतनी रिकवरी के बाद अगर मार्केट अगेन डाउन जाना स्टार्ट कर दें, देन सोच लेना और भी बियरिश ट्रेंड आ सकता है। बट हाँ, इतनी रिकवरी के बाद हल्का सा डाउन दिखा के अगर मार्केट ऊपर की क्लोजिंग दे देता है, सत्रह हज़ार दो सौ के ऊपर क्लोजिंग दे देता है, देन डेफिनेटली बुलिश मार्केट शुरू हो सकती है, चांसेस आर देयर. ओके, तो इस तरीके से हम निफ्टी को जो है एनालाइज करके चलेंगे और बिल्कुल भी एकदम ओवर इन्वेस्टमेंट नहीं करनी है। अभी भी मैं यही सजेस्ट करूँगा, हल्का हल्का इन्वेस्ट करते हुए चलना है, ठीक है। अगर इन्वेस्टिंग जो लोग करना चाहते हैं, हल्का twenty percent, twenty five percent ही अपना इन्वेस्ट करना फ़िलहाल भी, जब तक मार्केट एक स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग नहीं देती है। क्योंकि अगर आप देखोगे, ठीक है, हमें यहाँ स्ट्रॉन्ग बियरिश ट्रेंड मिल रहा है, बार बार हमें बियरिश ट्रेंड मिल रहा है, मार्केट हल्का सा रिकवर हो रही है, हमें स्ट्रॉन्ग बियरिश ट्रेंड बार बार ही मिलने जा रहा है। अभी तक भी हमें एक स्ट्रॉन्ग उतनी बुलिश कैंडल वीकली बेसिस पे नहीं मिली है, इसीलिए रुकना है, मार्केट को थोड़ा सा अच्छे से रिकवर होने देना है, फिर हम देखते हैं आगे क्या करना है, ठीक है। तो अगर इन्वेस्टिंग करना चाहते हो, डेफिनेटली हल्का हल्का इन्वेस्ट करना है, बहुत ज़्यादा हैवी लोड नहीं डालना है अभी भी, ओके। पैसा बचा के रखना है ताकि अगर मार्केट और ज़्यादा डाउन हो तब हमें ख़रीदने का मौका मिले, ठीक है। अगर मार्केट, मैं मानता हूँ पंद्रह साढ़े पंद्रह हज़ार के करीब मार्केट आती है, देन डेफिनेटली ख़रीदने का बहुत अच्छा टाइम होगा, बहुत अच्छा टाइम, ठीक है। पंद्रह साढ़े पंद्रह हज़ार के अराउंड जो है मार्केट में ख़रीदने का बहुत अच्छा टाइम हम मान सकते हैं। ऐसे ही बैंक निफ्टी के अंदर भी अगर हम चेक करते हैं, बैंक निफ्टी के अंदर भी अगर हम चेक करते हैं तो यहाँ देखेंगे कि यहाँ पे क्लोजिंग आई है। तो मैं मानता हूँ जब तक इस कैंडल के अबव क्लोजिंग नहीं आती, दैट इज़ अराउंड सैंतीस हज़ार सात सौ के अबव क्लोजिंग बैंक निफ्टी के अंदर नहीं आती, तब तक बियरिश ट्रेंड ही मान के चलो, ठीक है। और यहाँ से कितना पॉइंट डाउन है बैंक निफ्टी, लगभग पंद्रह सौ पॉइंट के अराउंड हम पाँच सौ हज़ार और दो सौ, ठीक है, बारह सौ से तेरह सौ पॉइंट मान लो। मैं फिर भी मानता हूँ पंद्रह सौ पॉइंट ऊपर क्लोज होता है तब मैं मानता हूँ बुलिशनेस जो है आ सकती है। जब तक यहाँ क्लोज ना हो बुलिशनेस बिल्कुल भी एक्सपेक्ट मत करो। अभी भी रिकवरी हो रही है बट कुछ भी सीन हो गया तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो एक्टिव रहना है, आराम से ट्रेडिंग करनी है। स्टॉक्स बहुत अच्छे अच्छे हैं, कल भी मैंने सजेस्ट किया था रिलायंस, एल एन टी एंड एक टाटा पावर सजेस्ट किया था। तो मैं पहले तीनों देख लेता हूँ किसमें कितना मूव आया। रिलायंस के अंदर आज शायद एक डेढ़ परसेंट ही मूव आ पाया था। रिलायंस ने रिकवरी की थी बट उतना स्ट्रॉन्ग, हाँ 1.25% ही मूव। हालांकि ये यहाँ तक गया था दो परसेंट, दो ढाई परसेंट ऊपर गया था बट वहाँ सस्टेन नहीं कर पाया। तो रिलायंस सस्टेन नहीं कर रहा, दैट्स मीन ये हाई पावर स्टॉक है और हाई पावर स्टॉक सस्टेन नहीं कर रहा मार्केट के अंदर, यानी कुछ प्रॉब्लम है। ओके, ये हम थोड़ा सा लॉजिकली भी चल सकते हैं। ये नहीं कि रशिया यूक्रेन का सॉल्व हो जाएगा तो मार्केट बुलिश होगी, नहीं, ऐसा नहीं होने वाला, ठीक है। और भी बहुत सारे मेजर फैक्टर्स हैं जब तक वो सजेस्ट नहीं, जब तक वो सही नहीं होते। एल एन टी देख लेते हैं कितना किया कवर, ठीक है। एल एन टी ने तो देखो एल एन टी ने भी क्या दिखाया, ये स्टॉक्स वो स्टॉक्स हैं जो हैवी वेट स्टॉक्स होते हैं। एल एन टी ने सिर्फ वन, वन पॉइंट टू परसेंट जो है, जो है बुलिशनेस दिखाई है। मतलब जो अच्छे स्टॉक्स हैं वो अभी अच्छे से रिकवरी नहीं दिखा रहे हैं, दैट मीन्स कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है अभी भी। ओके, टाटा पावर मैंने सजेस्ट किया था, उसने अच्छा बाउंस बैक दिखाया, बहुत अच्छा था। अराउंड आई थिंक जब मैं देख रहा था तो सात परसेंट का बाउंस था टाटा पावर के अंदर, सेवन परसेंट। टाटा पावर मैंने बोला भी था, लॉजिकली बोला था मैंने, फंडामेंटल इसके थे। अगर लॉजिक समझना है तो कल वाली वीडियो देख लो, उसमें मैंने इसका लॉजिक बताया था, ठीक है। इसी तरह कुछ और स्टॉक्स भी हैं, जैसे सीमेंस है, सीमेंस इंडिया, ठीक है। इसके अंदर भी देखोगे स्मार्ट रिकवरी आई है, यहाँ भी हल्की हल्की इन्वेस्टिंग करते हुए चल सकते हो, बहुत ज़्यादा हैवी लोड कहीं भी मत डालना, ठीक है। उसके बाद डेल्टा कॉर्प है, Delta Corp, sorry Delta Electronics खुल गया है, डेल्टा कॉर्प की मैं बात कर रहा हूँ। डेल्टा कॉर्प में भी आज पाँच छः परसेंट रिकवरी थी, लगभग छः परसेंट रिकवरी डेल्टा कॉर्प के अंदर भी थी। और इसको देखोगे तो ये कंजेशन जोन में चल रहा था, क्योंकि पूरी मार्केट बियरिश थी इसलिए इसने यहाँ पे दिखाया, पर यहाँ पे एक डबल बॉटम भी बन गया। अगर फर्दर बुलिशनेस आती है तो ये भी एक अच्छी स्विंग ट्रेडिंग के लिए अच्छी opportunity डेल्टा कॉर्प के अंदर भी हो सकती है। टाटा मोटर्स ने भी अगेन अच्छी रिकवरी दिखाई थी, कल दस परसेंट डाउन था तो आज भी उसने सात आठ परसेंट की रिकवरी कर ली है, बहुत अच्छी बात है, ठीक है। जो मार्केट के साथ स्टॉक्स रिकवर कर रहे हैं, निफ्टी बैंक निफ्टी के साथ रिकवर कर रहे हैं, दैट मीन्स वो मार्केट के साथ चल रहे हैं।
ठीक है, तो उन स्टॉक्स को चूज़ करके चल सकते हो, ठीक है। और जो आपके फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स होते हैं, ब्लू चिप्स कंपनीज होती हैं, तो उनको अपने पोर्टफोलियो में ज़रूर रखो। वो डिफेंसिव जो है डिफेंस का काम करेंगे आपके पोर्टफोलियो के अंदर। बहुत ज़्यादा बियरिशनेस भी आएगी तो वो बहुत ज़्यादा वीक नहीं होने वाले हैं। तो ब्लू चिप्स कंपनी का यही फ़ायदा होता है, ठीक है। तो ये अच्छे अच्छे स्टॉक्स अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हो swing trading के लिए। जो मैंने आज दो स्टॉक्स जो आपको बताए हैं वो रख सकते हो। और Intraday ट्रेडिंग हम उसी दिन देखेंगे। फिलहाल यहाँ से बाउंस बैक दिख रहा है तो यहाँ पे हम बुलिश ट्रेड रख सकते हैं अगर मार्केट बुलिश रहती है तो। अगर मार्केट बियरिश रहती है, कुछ सेम अलग से सिनेरियो ख़राब कुछ सिनेरियो आ जाता है, फिर तो चाहे कोई भी स्टॉक हो, बड़ा रेयर होता है कोई स्टॉक जो है टिक पाता है, फिर हर कोई स्टॉक्स गिरता ही है। आपने कल की डाउनफॉल में देख लिया होगा, जो बिगनर्स हैं जिन्होंने अभी अभी स्टार्ट किया है कुछ टाइम से ही, और मैं बता दूँ ये होता है मार्केट के अंदर, ठीक है, ये होता है मार्केट के अंदर और इसके लिए आपको हैबिचुअल होना पड़ेगा। बिजनेस आसान नहीं होता, तुम बिजनेस कर रहे हो, तुम सट्टा मत खेलो, तुम गैम्बलिंग मत करो मार्केट के अंदर, तुम लंबा टिकोगे, अच्छा कमाओगे, बहुत अच्छा कमाओगे, ठीक है। बट गैम्बलिंग नहीं करनी है, बिजनेस की तरह लेके चलना है। बिजनेस में कभी कभी डाउनफॉल भी आते हैं, फिर एक अपफॉल अप साइड भी हमें देखने को मिलती है, कभी कभी साइडवेज भी चलता है बिजनेस। तो बिजनेस की तरह ही जो है ट्रेडिंग करनी है, बिजनेस को समझ के ट्रेडिंग करनी है, बिजनेस यानी मार्केट को समझ के ही ट्रेडिंग करनी है। बिल्कुल भी कभी भी रैंडम ट्रेड मत लो, जब भी कंफर्मेशन हो तभी अपने ट्रेड लो। जो भी तुम्हारा सेटअप है उस सेटअप पे ही हमेशा तुम्हें ट्रेड लेनी है, बिना सेटअप कभी भी ट्रेड मत लो, ठीक है। तो ये सब था, और इतना प्यार देने के लिए जो आप मैसेजेस करते हो पर्सनल, मुझे मुझे बड़ा अच्छा लगता है कि हमें हेल्प हो रही है, तो उसके लिए सबको thank you very much. मैं भी कोशिश करता हूँ कि आप लोगों की हेल्प हो पाए, और इसी तरह प्यार करते रहो और लाइक करते रहो, सब्सक्राइब करके रखो और शेयर ज़रूर किया करो, है ना। शेयर ज़रूरी है करना। शेयर क्यों है ज़रूरी करना? जितना शेयर करोगे और लोगों के पास हम मिलेंगे और लोग हमारे सर्कल बड़ा हो जाएगा। हमारा सर्कल बड़ा होगा तो हमारा ट्रेडिंग ग्रुप बड़ा हो जाएगा, ट्रेडिंग ग्रुप बड़ा होगा तो आपको अलग-अलग लोगों से अलग-अलग नॉलेज सीखने को मिलती है। हमेशा ध्यान रखना, ठीक है। लोगों के एक्सपीरियंस से सीखना बहुत ज़रूरी होता है, अपने एक्सपीरियंसेस तो होते ही हैं, लोगों के एक्सपीरियंस से सीखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो जितना बड़ा ग्रुप होगा उतना आपका एक्सपीरियंस बड़ा होगा, इसलिए शेयर करना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। तो ये सब था आज के लिए, इतना ही था। और देखता हूँ अब मैं और ज़्यादा वीडियोस बनाने की मैं कोशिश करूँगा। थोड़ा सा टाइमिंग्स की प्रॉब्लम रहती है मुझे आ, मेरे और भी चीज़ें चलती हैं साथ में तो इसीलिए थोड़ा टाइमिंग्स की है मैं थोड़ा धीरे धीरे सेट करता हूँ सबको और मैं और ज़्यादा एक्टिव आऊँगा यूट्यूब के ऊपर ताकि आपको और ज़्यादा हेल्प कर पाऊँ आपकी साथ में भी चल पाऊँ आप भी मेरे साथ चल पाओ ठीक है? तो मिलते हैं कल और आज के लिए इतना ही। My name is Sandeep all the very best for the Monday ठीक है? और कोई भी सजेशन हो कमेंट सेक्शन में डाल दो। और कुछ भी चाहिए किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो वो कमेंट सेक्शन में डालते रहो, ताकि मैं उस पर वीडियोस बनाता रहूँ। ओके? मिलते हैं कल फिर, बाय बाय।